घनमूल ज्ञात करना वैदिक गणित की विधि द्वारा 109 27 27। यदि हम इसको ध्यान से देखें तो हम पाते हैं, अगर हम तीन तीन अंकों के पेयर बनाते हैं तो हम पाते हैं कि इसके घनमूल में तीन अंकों की संख्या होगी। लेकिन जब हम इसका घनमूल निकालेंगे और हमको छः अंकों से ज़्यादा की संख्या दी जाती है तो ऐसी कंडीशन में जो घनमूल होंगे उसमें पहला पेयर तो हम तीन अंकों का बनाएंगे और जो दूसरा पेयर बनाएंगे वो चार अंकों की संख्या का बनाएंगे। इसके घनमूल को ज्ञात करने के लिए हमें क्या ज़्यादा से ज़्यादा संख्या घन संख्याओं के घन मौखिक याद होना चाहिए। तो ऐसी परिस्थिति में ध्यान से देखें कि इस 727 में इकाई का अंक क्या होगा। इस 727 में यदि हम इकाई के अंक को देखें तो हम पाते हैं कि 727 में इकाई का अंक 7 है। ये जो 7 है इस संख्या में इकाई का अंक जो कि कितना है, 7 है। हम पाते हैं ये 7 काहे से आया होगा, तो जब हम 3 का घन करते तो 27 आता और किसी भी परिस्थिति में 7 मिल पाना संभव नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि इस संख्या में जो इकाई का अंक है वो क्या होगा, 3 होगा। अब हम देखते 1092, ऐसी संख्या हम यहाँ पर ऐसी संख्या ढूंढेंगे जिसका घनमूल या जिसका घन, ऐसी संख्या 1092 के लिए ऐसी संख्या ढूंढेंगे जिसका घन 1092 हो या फिर इससे कम हो। तो ऐसी संख्या हम जानते हैं कि जब हम किसका 10 का घन करते तो वो मिलता है 1000, और जब हम 11 का घन करते तो वो मिलता 1331। तो हम पाते हैं कि ये 11 का घन तो हो ही नहीं सकता, ये 10 के इधर है, क्योंकि 1092 कम है, 1331 अधिक है। इसलिए जो दूसरी संख्या होगी यानी कि जो शेष संख्या है वो शेष संख्या होगी 10। अब इस शेष संख्या में अगर हम 3 को मिलाते तो बड़ी आसानी से बतला सकते हैं कि ये जो हल है हमारे पास क्या कि इस संख्या का घनमूल दस बयानबे सात सौ सत्ताईस का यदि घनमूल देखेंगे तो वो कितना होगा, 103।
अगला घनमूल निकालना हमको किसका, बीस लाख तीन सौ छिहत्तर का। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, पहला पेयर बनाया तीन सौ छिहत्तर का और दूसरा पेयर बनाया हमने किसका, दो हज़ार का। इसके पेयर से एक अंक मिलेगा, लेकिन इसके पेयर से हमको दो अंकों की संख्या मिलेगी। तो सबसे पहले तो इसमें यह डिसीजन कि इसमें इकाई का अंक क्या होगा। इकाई का अंक इसमें हम देखेंगे कि इकाई का अंक क्या, तो तीन सौ छिहत्तर में इकाई का अंक छः है, जो कि हमको किसके छः के घन से इकाई का अंक छः प्राप्त होता है और कोई भी परिस्थिति नहीं है जिसमें कि छः प्राप्त हो। तो हम लिख सकते हैं कि यहाँ इकाई का अंक क्या है, छः। फिर दूसरा पेयर दो हज़ार है। यदि हम दो संख्या, एक संख्या देखें बारह जिसका हम घन देखते हैं तो वो हमको मिलता है एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस। दूसरी संख्या देखते हैं तेरह जिसका घन हमें मिलता है दो हज़ार एक सौ सत्तानवे। कहने का मतलब है कि ये जो दो हज़ार आपके पास बचा है ये निश्चित है एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस से तो बड़ा है, लेकिन किससे, दो हज़ार एक सौ सत्तानवे से छोटा है। मतलब ऐसी संख्या जिसका घन करने पर या तो दो हज़ार आए या उससे कम आए तो वह संख्या होगी बारह। हम लिख सकते हैं अतः शेष संख्या बारह है, और अगर शेष संख्या को बारह मान ली तब हमारे पास में जो संख्या होगी वह संख्या बन गई कौन सी, एक सौ छब्बीस। तो कहने का मतलब है हमारे पास जो ये संख्या लिखी थी उसका जो घनमूल है, उसका जो घनमूल है वो कितना होगा, एक सौ छब्बीस होगा। इस संख्या का घनमूल पैंतीस लाख ग्यारह हजार आठ सौ आठ का क्या निकाल रहे हैं हम, घनमूल निकाल रहे हैं। तो इसका जो घनमूल होगा हमारे पास में, इसमें पहला पेयर हम बनाएंगे किसका, आठ सौ आठ का, जिससे एक अंक मिलेगा। दूसरा पेयर हम बनाएंगे तीन हजार पाँच सौ ग्यारह, जिससे हमको कितने, दो अंक मिलेंगे। तो ध्यान से देखिए, सबसे पहले हम इसमें इकाई का अंक देखते कि ये जो आठ है वो ऐसी कौन सी संख्या है जिसमें उसी का तीन बार गुणा करने से आठ आता है, तो उसका उत्तर होगा हमारे पास क्या, दो। दो का दो में तीन बार गुणा करते तो इकाई का अंक क्या मिलता, आठ। अन्य किसी भी परिस्थिति में उत्तर हमको नहीं मिलेगा। तो हम लिख सकते हैं कि यहाँ जो इकाई का अंक आठ है वो किससे मिला होगा, दो से। पैंतीस सौ ग्यारह, हम ऐसी दो संख्या ढूंढते हैं जिसका वर्ग करें तो या तो पैंतीस सौ ग्यारह है या उससे कम आए। तो जब हम पंद्रह का घन देखते हैं, पंद्रह का घन देखते हैं तो वो तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर होता है, जबकि किसका घन? सोलह का घन। जबकि हम सोलह का घन देखते हैं तो वो चार हज़ार छियानवे आता है। कहने का ये तात्पर्य है कि चार हज़ार छियानवे इससे बड़ा है। तो हम लिख सकते हैं कि जो दूसरे दो अंक होंगे, यानी कि शेष दो अंक हमारे पास होंगे, वो क्या होंगे? पंद्रह होंगे। अब शेष अंक पंद्रह है, इकाई का अंक हमारे पास दो है, तो ये किसका, अगर हम इस संख्या का घनमूल निकालना चाहे, पैंतीस लाख ग्यारह हजार आठ सौ आठ का घनमूल निकालेंगे तो वह क्या आएगा? एक सौ बावन आएगा। सड़सठ लाख इक्यावन हजार दो सौ उनहत्तर का घनमूल निकालना, तो सबसे पहले इसमें कौन सा अंक, इकाई का अंक देखना, यानी जी इस दो सौ उनहत्तर से में इकाई का अंक हमको मिल रहा है नौ, और नौ काहे से मिलेगा? तो ध्यान से देखिए, जब नौ का नौ में तीन बार गुणा करते तो सात सौ उनतीस मिलता। इसका मतलब यहाँ इकाई का अंक हमारे पास क्या होगा? नौ होगा। साथ ही साथ यदि हम दूसरा पेयर देखें छः हज़ार सात सौ इक्यावन, अब इस छः हज़ार सात सौ इक्यावन में दो अंकों की संख्या मिलेगी। इसका मतलब है कौन सी संख्या मिले, तो हम यदि संख्या अठारह का घन जानते हैं तो अठारह का घन होता पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस, अठारह का घन होता पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस, और उन्नीस का यदि घन करते हम तो उन्नीस का घन होता है छः हज़ार आठ सौ उनसठ। तो हम बड़ी आसानी से कह सकते हैं कि उन उन्नीस का जो घन है छः हज़ार आठ सौ उनसठ वो इससे बड़ा है। तो कहने का ये मतलब है कि इस संख्या छः हज़ार सात सौ इक्यावन का जब हम घनमूल देखेंगे तो निश्चित है वो अठारह दशमलव कुछ आएगा। मतलब हम दूसरे पेयर में संख्या क्या लिख सकते अठारह। तो निश्चित है इसका जब घनमूल लिखेंगे तो इसके घनमूल से हमको जो संख्या मिलेगी क्या, सड़सठ लाख इक्यावन हजार दो सौ उनहत्तर का जब हम घनमूल लिखेंगे तो वो घनमूल आएगा कितना, एक सौ नवासी। इन संख्याओं के घन ज्ञात करने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या के अर्थात दो दो अंकों की संख्याओं के हमको घन पता होना चाहिए, तो बड़ी आसानी से हम पांच अंकों की संख्याओं तक के घन आसानी से निकाल सकते हैं। आज के लिए इतना ही, शेष कल। धन्यवाद।